सो ये बात है जब मैं पाँच साल का था। मेरी एक दोस्त थी हम डेली शाम को खेलने जाते थे, ठीक मेरे सामने वाले बिल्डिंग में रहती थी। हमारे बिल्डिंग में गार्डन नहीं था, उनके सोसाइटी में गार्डन था। तो मैं डेली शाम को स्कूल से आने के बाद उसके सोसाइटी में खेलने जाता था। ये बात है 2000 साल की, जब मैं पाँच साल का था। उस समय हम स्कूल से आते थे, हम दोनों सेम स्कूल में थे और जैसे ही हम आते थे स्कूल, कभी-कभी तो ऐसा होता था कि स्कूल के यूनिफॉर्म में जाके खेलना स्टार्ट कर देते हम। तो हमारा फिक्स था, जैसे ही घर जाते थे हम लोग, एक झूला होता है जो हम बचपन में खेलते हैं, हम दोनों झूला खेल के ही जाते थे घर। और मुझे पता नहीं था कि मैं ऐसे लड़की के साथ खेल रहा हूँ जो तीन महीना पहले ही गुजर गई है। तब हम छोटे थे और मुझे पता नहीं था कि वो मर गई है और मैं डेली उसके साथ जाके खेलता था क्योंकि मुझे पता नहीं था, मैं छोटा था। ऐसे करते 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 एक महीना, दो महीना, तीन महीना हुआ। मेरी माँ बोलती थी कि तू किधर जा रहा है डेली शाम को खेलने के लिए, क्योंकि उस टाइम पे तो आपको पता नहीं होता ना कि कौन मर गया, कोई जिंदा है, क्या चल रहा है। तो मैं बोलता था मैं प्रिया के साथ खेलने जा रहा हूँ। तो मेरी माँ शौक हो गई, बोली प्रिया के साथ खेलने जा रहा है, किधर नहीं जाएगा, घर पे बैठा। मैं बोला क्यों? माँ ने बोला नहीं, किधर नहीं जाएगा, घर पे बैठा। मैंने बोला ठीक है। एक दिन जिद की, दो दिन जिद की, तीसरे दिन खुद ही चले चलने लगा। फिर मैंने प्रिया से बोला कि सॉरी दो दिन नहीं आ पाया क्योंकि मेरी माँ ने जाने नहीं दिया। उसने बोला ठीक है चलेगा। ऐसे खेलते खेलते मैं घर आया। फिर सेम माँ ने पूछा किधर गया था? मैंने बताया नहीं कि मैंने किधर गया था। अगर मैं बता देता तो उसे पता चल जाता कि मैं प्रिया के साथ खेलने गया। जैसे ही नेक्स्ट डे स्कूल से आया मैं, और स्कूल में मैंने बोला कि प्रिया दिख नहीं रही है मुझे। तो मैंने प्रिया से पूछा आज स्कूल नहीं आई?
और जब मैंने प्रिया को देखा खेलते हुए, तब उसके पैर में से खून निकल रहा। तो मैंने प्रिया को बोला, प्रिया खून, क्योंकि बचपन में तो कोई क्या ही बोल सकते हैं आप। तो उसने बोला ठीक है चलेगा। मैं कुछ समझा नहीं, मैं गया उसकी माँ के पास। मैंने बोला आंटी प्रिया के पैर से खून निकल रहा है। तो प्रिया की माँ शॉक्ड हो गई, क्योंकि प्रिया तीन महीने पहले मर गई थी। कैसे? बिल्डिंग में जब काम होता है तब वहाँ पे रॉड्स होता है, सलिया होता है, और हमारे बिल्डिंग के पास ही एक जंगल था जहाँ वो डेवलप हो रहा था। आप देखोगे स्टेशन के पास जब अर्लियर 2000 में बिल्डिंग्स न्यू न्यू बनना चालू हुए थे, तब जब न्यू बिल्डिंग बनना चालू हुई तो फ्लोर्स पे वो लोग रॉड्स रखते थे, सलिया रखते थे, और सलिया के बीच में एक सांप था। तो जब बालकनी में जाते सलिए के ऊपर प्रिया खड़ी हुई और उसका पैर सलिए के अंदर चला गया और उसे किसी चीज़ ने काटा। जैसे ही काटा, ठीक 90 सेकेंड्स में उसकी डेथ हो गई। और मुझे पता नहीं था कि बचपन में क्या ही पता होगा आपको, पाँच साल के हो आप। जैसे उसकी माँ उसको लेके गई, बहुत सारी चीज़ें हुई उस टाइम पे। तो जब मैं उनकी माँ के पास गया, बोला कि प्रिया के पैर से खून निकल रहा है, तो वो शॉक्ड हो गए। और जैसे ही शॉक्ड हुई, वो डर भी गई कि तीन महीना पहले मेरी बेटी मर गई है और इसी ये आके बोल रहा है कि प्रिया के पैर से खून निकल रहा है। तो वो मेरे साथ नहीं है। वैसे ही ठीक मैं प्रिया को बोलने गया कि तेरी माँ को बोल के आया हूँ मैं कि तेरे पैर से खून निकल रहा है। उसने, प्रिया ने वही चीज़ बार बार दोहराई, बोला ठीक है चलेगा, ठीक है चलेगा। मैं कुछ समझा नहीं। मैं ठीक भाग के अपनी माँ के पास गया। मैं बोला माँ, प्रिया जो मेरी दोस्त है उसके पैर से खून निकल रहा है, हम उसे डॉक्टर के पास लेके चल सकते हैं। तो मेरी माँ ने, मेरी माँ उस टाइम पे शॉक्ड हो गई कि ये बार बार प्रिया का नाम क्यों ले रहा है। हालांकि वो तीन महीना पहले मर गई थी और मैं तीन महीने से उसके साथ खेल रहा हूँ।
मेरी माँ ने मुझे जाने से मना कर दिया। मुझे तीन दिन ना स्कूल भेजा, ना नीचे उतरा, उतरने दिया। मुझे ठीक सामने प्रिया दिखती थी रोज़ शाम को खेलते हुए। और मैं जब अपनी माँ या अपने पेरेंट्स को बुलाता था कि देखो प्रिया सामने है और मुझे आप जाने नहीं दे रहे हो, तो वो विंडो बंद कर देता था। और दिखता था कि वो झूला झूल रहा है। एक दिन शाम के टाइम पे जैसे मैं शाम को बैठा विंडो पे देखा कि मुझे खेलने नहीं मिल रहा है, तो प्रिया मेरे सामने आ गई। मैंने उससे पूछा, सॉरी यार, मैं दो दिन तेरे साथ खेलने नहीं आया, मेरे को माँ ने जाने नहीं दिया। तो उसने एक ही चीज़ वापस से दोहराई, ठीक है चलेगा, ठीक है चलेगा। ठीक उसी तरह मैं माँ को बुलाने गया कि माँ प्रिया आई है, मैं खेलने जाऊँ। मेरी माँ भाग के आई और जैसे भाग के आई बोली, वापस से प्रिया का नाम लिया तो मैं तेरे को बाथरूम में बंद कर दूंगी। मैं बोला, माँ प्रिया सामने खड़ी है मेरे सामने, अपने विंडो के यहाँ पे, हालांकि हम थर्ड फ्लोर पे रहते थे। तो मेरी माँ और डर गई। उसने बोला, अभी प्रिया का तूने नाम लिया तो मैं तेरे को कहीं नहीं जाने दूंगी। तो मैंने प्रिया को बोला, प्रिया ये मुझे घर से आने नहीं दे रहे, आपके साथ खेलने नहीं दे रहे। उसने फिर वापस से वही कहा, ठीक है चलो। जैसे ही मैं बड़ा हुआ मुझे पता चला मेरी दादी का देहांत हो गया। तो मैंने पूछा अपने बड़ों से कि क्या हो गया दादी को, क्यों रो रहे हैं सब। तो मेरे पेरेंट्स ने बताया कि दादी का देहांत हो गया। फिर मैं समझा कि मरने के बाद लोग वापस नहीं आते। तो तीन महीने तक मैं उस प्रिया के साथ खेल रहा था जिसका तीन महीने पहले, जी हाँ, तब मुझे पता चला। और उसके बाद से आज तक हम वो सोसाइटी में नहीं गए, ना ही वो सोसाइटी में, वो सोसाइटी ही सील हो गई है। आज भी ऐसे बहुत सारे किस्से हैं जो आपको पता नहीं है, बट आपके आजू बाजू आपके इर्द गिर्द होते रहते हैं।
ऐसी और वीडियोस के लिए do subscribe our channel, like, share और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Stay tuned.